हेलो फ्रेंट्स मैं विवराज मिश्रा और आप देख रहे हैं और एक्सपर्ट्स तो आज मैं अकले बत इंपोर्टेन उडिये लेके आया हूँ टाटा नेक्सवन नेक्स जरनेशन या फेसलिफ्ट के उपर आप जो चाहिए वह कह लीजे तो यहां पर नेक्सवन में न्यू प्रोडक्शन फेस के उपर जा रहा है उसके स्पाय शॉट्स में आज हम लोगों ने बहुत एक्साइटिंग फीचर्स देखें बहुत जादा तो जो भी नेक्सवन यार लेने की सोच रहा है या कोई भी सब कॉम्पेक्ट स्वी या स्वी लेने की सोच रहा है इन दा रें स्वी लायट्स में हम लोगों ने हम लोग देख रहे हैं कि उसमें सिकुंटल इंडिकेटर दे रहे हैं एंड आपको LED लाइटस पूरी अटेज़ड मिल रहें connected वाली just like venue में जैसे हम लोग को देखने मिल रहे है connected in the tail lamps ऐसे करके connected रहेंगी and sequential indicators मिलेंगे in the spy shots हम लोग ने confirmation है यह मतलब वो predictions नहीं है यह confirmation है कि यह चीज तो आ रही है and यहाँ पर एक और confirmations है कि आपको 17 inch का tire मिलेगा 17 inch का tire with bigger profile bigger width and यहाँ पर front face जो है आपका curve से inspired रहे गवी हो मैंने last video में भी हो दा था but इस video में भी बोल देता हूँ and यहाँ पर एक चीज हम लोग रहे है और interesting job भी तक मैंने नहीं बताए थी वो एक और चीज है वो है यहाँ पर infotainment वो आपको शायद से maybe SUV and exon Tata के बोलने पर SUV and exon तो यहाँ पर उस पर भी harrier and safari वाला maybe infotainment carry forward किया जाएगा harrier and safari वाला so यहाँ पर अब हम लोग को big infotainment मिलेगा जो की एक big miss थी nexon में जो अभी तक आ रही है and यहाँ पर हम लोग को layout भी interior का change मिलेगा and हम लोग को size से leather वाली कर दी जाए and हम लोग को थोड़ा सा premiumness मिल जाए nexon में 360 degree camera रहेगा add-arse का भी confirmation नहीं है मैं यह बता दू add-arse का confirmation अभी आपको nexon में नहीं दिखेगा because spy shots में भी तक कोई भी radar based thing windshield पे नहीं दिखी है ना ही front पे तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होते है लाइक कर देना subscribe कर देना thanks watching our experts by subscribe करना मत भूलिएगा